26 जन्वरी यानि हमारा रिपब्लिक डे वो दिन जिस दिन हमारा सम्विधान लागू हुआ था वो सम्विधान जो हमें कई तरह के अधिकार और आजाद ही देता है वैसे ही टेश्पोक आपको देता है अपने सरकारी नौकरी की तैयारी सबसे बहतरीन तरीके से करने की सुपर कोचिंग के साथ और इस रिपब्लिक डे पर सुपर कोचिंग आपके लेकर आया है ग्रेंड तो अगर आप इन एक्जाम्स की तैयारी कर रहे है तो अभी जाईए और इस ओफर का लाब उठाईए झाल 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 ठीक, ठीक, अब आ रही है आवाज, क्या अब आवाज आ रही है, मुझे एक बार कन्फर्म कर दीजिए, सभी लोग क्या आवाज आ आ रही है, अब आवाज आ रही है, नो साउंड, ठीक है, अब चाहिए, ठीक, गुड, चलिए, गुड इबनिंग, नमशकार, सभी प्यारे साथियों का, फिर से एक बार स्वागत करता हूँ, मतर्य आपको पता है कि भाई कल हमारा Republic Day है, और Republic Day के लिए आपको टेस्स बूक हमेशा कुछ न कुछ बहतर आपके लिए करता है, आप इस बात को जानते हैं, और आपके पास लाश शन भी है, अगर आप इस चीज का प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता होगा, अभी एक उच दिर पहले दरोगा का रिजल्ट आ चुका है, तो उसी तरह से बिहार पुलिस कॉंस्टबल के लिए गर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे आप बिहार S.S.C. के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ज्यान रखेंगे, बिहार S.S.C. या बिहार पुलिस कॉंस्टबल का कर रहे हैं, तो आपको बहुत ही कम प्राइस पे अभी आपको चल रहा है, ग्रेंड रिपाबलिक डेसेल में, जो कि आपका 100% कैस बेक भी आपको होने की उमीद है इसमें, तो आप यहाँ पर जाकर प्रशान्त का कोड लगा कर आप इस बैच के साथ जूट सकते हैं, अगर आप इसमें अभी तक नहीं जूटे हैं, तो जूट सकते हैं, ठीक है, इसमें आपको सब कुछ मिलने वाला है इस बैच में, चाहे कॉंस्टेबल वाला होगा, या भी हारे ससी का होगा, या कोई भी एक्जाम का प्रिपेशन कर रहे हैं, आपको बहुत कुछ इसमें मिलने वाला है, साथी साथ में एक चीज और बता दू, आज के लिए, बस यह ध्यान रखना, यह जो ओफर है, आज के लिए, कि अगर आपकी प्रिपेशन हो चुकी है, आप पूरिय अच्छे तरीके से पर चुके हैं, तो आपको मॉक टेस्ट लगाना है, तो आपको पता है कि मॉक टेस्ट के लिए भी है, टेस्ट बुक से बड़ा कोई प्लिटफॉर्म है नहीं, तो आप जो आज के लिए मैं मतलब कहें दू कि सबसे लोइस्ट प्राइस है, केवल आज के आज के लिए बात करो इसमें, हैना 269 में आपको पास और प्रो जो है लगबग मिल जाता है, और आपको यहाँ कूपन कोड में यूज कर लेना है, सेम कोड, प्रशानत अगर आप कूपन कोड यहाँ लगा लेते हैं, तो पास प्रो जो है यह आपका हो जाएगा, वन इयर के लिए, इवल्यूट आपने सक्षेश जो है उसके लिए, यह गंतन दिवस का ओफर है, और यह केबल आज ही आज के लिए है, ठीक है, तो जलने से इस ओफर का देख लिजिए, और अगर आप मौक्टेस लगाना चाहते हैं, तो आप इसके साथ जूर जाएए, ठीक है, तो यहाँ तक सारी बाते रह गई है, सब कुछ अगर आपको समझ में आ गया, तो फिर अब हम यहाँ से आगे की ओर बरहेंगे, एक बार सबी लोग स्वासा शेयर कर दीजेगा, ठीक है, एक बार सबी लोग सेशन को शेयर कर दीजेगा, जिससे मुझे थोड़ा पता चले कि भाई कौन-कौन यहाँ उपस्तित हो चुका है, और कौन-कौन अभी प्यारे साथ ही हमारे बचे हुए हैं, फिर जाके हम शेयर को लेकर चलेंगे आगे, और इस बार का फिर वही हमारा रहेगा कि कम से कम 50 questions तो हम लोग लेकर चलेंगे ही, जिससे आपकी तैयारी और भी बहतर हो सके, ठीक है, बाकी चीज़े आपको पता है कि मैं कैसे पढ़ा रहा हूँ, किस तरीके से पढ़ा रहा हूँ, है ना, रेडी हो चुके हैं सब लोग, गुड, हैपी, रूपा, शंगीता, सीता, चोहान, ठीक है, पंकर जी, अनू चौधरी, शालू सिंग जी, ओके, चलो भी, बिवेक शिंग, राजपूत, मीनू कुमारी, ठीक है, चलो भी, सबीर आलब, हाँ, गुड, सबीर भाई, आज आ ग रहतना, सोचना, समझना, फिर उत्तर देने का प्रयास करना, और हम लोग लेके चल रहे हैं कि भाई, देखो, टाइम के साथ, हम लोग आगे बढ़े हैं, टाइम के साथ, हमारा कुश्चन्स आना चाहिए, An example of cell deboid of nuclear membrane and mitochondria is what? सीधा सा बोला, परमानु जिली और सुत्रकनिका से रहित, कोशिका का एक उदाहरन है, मतलब सुत्रकनिका का मतलब समझ में आजा चाहिए, आप लोगों को, MITRi consolidocondria को ही सुत्र cânica कहा जाता है ध्यान रखना हिंदी में M altro-Candria उसी का सुत्र cânica होता है परमाणौ जिलिससके हाप पहले जी साहमत होंगे को déjà कि बाद कहा जा रहा है, देखें लोड़ cinco घुड़ी तो इक बर इसका आंसर ्याठी ठीक है ठीक है, नाजी C कह रहे हैं, सब भी लोग C के साथ चल रहे हैं, सर बिदाउट में यहाँ पर, आपको मैं बता दू, जब हम जिवानु कोशिका की बात करते हैं, तो जिवानु कोशिका बहुत ही सिंपल होता है, छोटा सा होता है, उसमें मैट्रोकांड्रिया रहित की बात कह जा रहे हैं, हैनगा Nuclear Membrane and Metallica क्या होगी? भई, रहे ती है, Nuclear Membrane कहाँ से हैं, परमानू का जिली नहीं होना चाहिए, यहाँ पर Niglius कहो नज चाहिए, किंद्रक जिली की बात करेगा, हिंदी में क्या होगा यह किंद्रक जिली होना चाहिए, सुत्रकनिका ठीक है, क्योंकि अगर हम बात करते हैं न यह चीजें हैं तो यहाँ पर कंद्रक के 34 जिली इसलिए नहीं होगा क्योंकि यह प्रोक्यारियोटि क्यासी है अपको मैंसे पढ़ाए था 4-4 जिली और जिल सकते दे nothing से आपकी गलती है यहाँ पर ठीक है भई चलिए अगले सवाल की और चलना चाहिए दूसरा सवाल यह रहा और मिक्स कोशन है फास्ट ले करिएगा जहां easy होगा जहां मुझे बताने की जोड़त होगी मैं बता दूगा आपको चार्स डर्विन आप सभी लोग जानते होंगे चार्स डर्विन के विशह में हमेशा की यह सर यह किसे है तो यह जब भी बात करता है तो भाई हमारे जीवन की उत्पत्ती कैसे हुई है उससे संबने सारी बातों पर इन्होंने बात किया था जोड़ दिया था कोई देखकत नहीं है इसमें evolution थेओरी की बात करेंगे जब भी तो evolution से जोड़ा हुआ इनका नाम आता है कहता है कि इन्होंने biological classification पर जोड़ दिया था या cell as a unit of life पर दिया था जीन पर दिया था evolution अरे मेरे मुह से answer निकल जाता है बिना question ही मैं बोलता चला जाता हूँ answer निकल के आ जाता है मैं क्या करूँ मेरे ये गलती हो गई है मैं सिर्फ question देखता हूँ मुझे बोलना है लगता हूँ और बोलते बोलते मुझे options पता चल जाता है कि अरे मैंने तो बोल दिया answer ही ठीक है अब बोलना ही मैं बंद कर दूँगा मतलब मेरे शब्द में ही answer निकल जाते है मैं क्या करूँ अब सब उसी पर गर्दा बुरा देता है questions कोई दम कुछ समझता ही नहीं है ठीक है मैं क्या कर सकता हूँ मैं बोलना बंद कर दूँ मैं सच पूछो दिल से कह रहा हूँ मैं question सिर्फ पढ़ता हूँ और मैं बोलना शुरू करता हूँ पता चलता है वैसे यह आंसर आ जाता है अहार नली एक लंबी ट्यूब होती है बहुत सुंदर जो डैस तक फैली होती है मेरे भाई अहार नली है और कहां तक फैली होगी सीधी पता है सर 32 फिट 36 फिट का पूरा होता है पूरा उपर से लेके नीचे तक काई कहां तक फैली होगी तर अहार नाली एही तो हमारा होता और इस ही में सारा चीज क्या है सारी मशीन जो है यहीं लगी हुई है जो पचाने वचाने का पितरस सब कुछ देने का काम करती है तो टोटल मशीन भी हमारी इने पार्ट में लगी है सीधा कहेंगे मुवसे शुरू करेंगे एनस तक निकालेंगे ठीक है मेरे भाई मुवसे पेट तक ही आहारना लोगा बाबु फूड पाईप का मतलब सुरू करना उपर से लेके यह फूड पाईप ही है पूरा यह जहां से आपका मलत्याग होता है और ज विर्फ साइडर मसीन है मेन यही चीज है इसी पाइप से आती है और इसी पाइप से जाती है क्या बात करते हो साहब ठीक है आंसर आपका डी बनेगा मैं कह भी दिया रहा हूं फिर भी नहीं बता रहे हो ऐसे कैसे होगा अगला देखो पेलागरा किस विटामिन से होती है देख बाबु डी और ए तो कहानी होगा नहीं ए वाली आपको पता होगा कल भी हमने कहा था ठीक है एक लरका था रोयल एकस दी उसने कहा था किसर ए बाला बिटामिन में जो हमने कहा था प्लेंथेलिमिनिया करके आएगा या क्यारोटीन करके आए आए आँक से संबंदित तो खतम डी होगा ने जब तुम्हें आंसर ना मिले तुम इसको काटना सुरू करो अपने आप आंसर आ जाएगा तुमारे पास आप 50-50 परसेंट बेरी-बेरी की कहानी तुम्हें पता होगा B1 को लेकर जो कि हमारा बेरी-बेरी की कहानी है बचा हमारे पास क्या B3 है तो ही हमाला क्या होना चाहिए पहला लागरा होना चाहिए बाकी कोई कहानी तो दुमें पता होना चाहिए हर चीज़ जानते हो अच्छा एक बात पूछ दिया जयो बितामिन बिथरी का नाम क्या है बबू ये मुझे बता देना कमेंट वॉक्स में थीक है और एक लोग सभी विसफोटक बारूद में पाया जाते हैं बाबुरे पूछा क्या है चाहिए और एक्स्प्लोसिफ फाउंड न गन पाउडर क्यामिकल है और गन पाउडर है अब ये बात ध्यान से देखो गन पाउडर में कैल्सियम सलफेट होगा पोटासियम नैटर्टी एक बात हमेशा या गन पाउडर में आंसर ठोग देना है उसमें ठीक है बारूद मिल गया तुमको आंसर मिल गया ठीक है हमने क्या कहा याद रखना पोटासियम इसलिए होता है क्योंकि सबसे ज्यादा सकडिया होता और एक्टिव होगा तो जलेगा ठीक है हलाकि उसमें चूड़न भी मिलाते हैं ऐल्मॉणियम का इसमें कोई दो आए नहीं है ठीक है लेकिन पोटासियम होना चाहिए सल्फर होना चाहिए और चारकोल होना चाहिए एकतीनों कहाने आपको दिगग जयुक्तiron सवाल है बुआ क्या होगा आंसर अमल राज सांध हाइड्रोक्लोरिक अमल और सांध नाइट्रिक अमल देखो यह मैंने ना एक फॉर्मूला बताया था अगर इस प्रशन का जो गलती करोगे उस पे मैं पीटने का मतलब मन तो बहुत ज्यादा करेगा कि मैं उसे पीट दू ल रोयल बावू आ गया है बिवेक है पूजा शरीता दिनेश शालू राजन धनेश शब ने आंसर दे दिया है बहुत सुंदर बहुत सुंदर बावू ने हमने कहा था तीन सब्दों से बना हुआ खेल है अब इसका मतलब तीन सब्द का मतलब I love you मत समझ लेना ठीक है तीन होता है जिसे कहते है सर HCL में कितना वड़ है एक दो तीन मतलब तीन पूछा क्या क्या है बोला कि हाइड्रोक्लोरिक अमल और सांद नाइट्रिक मतलब हाइड्रोक्लोरिक ही तीन होना चाहिए 3 is 2 1 कहां दिग गया कहेंगे सर यही आंसर होगा बस खटक से उत्तर लगा दे है अगला सवाल में उस घ्रंथ का नाम बता यह जो मानव मस्तिस की मढद रेका यानि दो मस्तिस गोलार्दों के बीच में स्थित होता है उस घ्रंथी का तुम्हें नाम बताना है अब बताए हमारे दिमाग में और वुला घ्रंफिक अब देखो मेरे चा मतलब धनी है यह दिमाग में किडिनी थोड़ी होगा, काम खतम, काट ना सीखो थाइराइड तुम्हें पता है कि सर गले में होगा पेनकरियाज हमारे पेट में होगा बचा क्या कहेंगे सर पीनियल है, आंसर खतम होगया ठीक है, ए बालों का क्या कहें हम सीता चौधरी जी क्या कहें हम आपको अब भी वालों का क्या कहें हम एक-एक पार्ट बता रहे हैं एडरेनल अधी बृक का मतलब कीडिनी कीडिनी के आसपास होगा थाइराइड गले में होता है पेट में लेके आ जाओगे तुम्हें बोला कि गरंथी का जो मानव के मस्तिस्क में ब्रेन में होना चाहिए बाबू तो क्या होगा मतलब तुम लोग भी ना क्या ही कहें तुम्हें हम MPR 10 की एकाई है बायो फजेक्स केमेश्टरी सब में एक्स कुश्चन है MPR किसकी एकाई है इसमें गलती मत करना थोड़ा भी गलती करने की कुण जाइस नहीं है इस तरह के सवालों में थोड़ा देख लो आठ मिनट में आठ सवाल हम लोग कर चुके हैं क्या 11 मिनट हो गया है 3 मिनट पीछे हैं जल्द जल्दी करो बबूरे मैगनेटिक फिल्ड से MPR का कोई लेना देना नहीं है ठीक है लाइट के इंटेंसिटी से लेना नहीं है और चार्ज जहां देख लो वहाँ कुलंब होता है ठीक है करेंट जहां देख लो वहाँ MPR होता है बस इतनी वो कहानी है आंसर डी के साथ चल जाना आंसर क्या होगा डी के साथ चल जाएंगे अगला सवाल वाबू ब्यूटेन गैस का सुत्र क्या होता है याद है ना आपको मेथ, एथ, प्रॉपेन, ब्यूटेन, पेंटेन, हेक्सेन, हेप्टेन, अक्टेन, डिकेन यह सब कहान याद है की नहीं याद है यह आपके organic compound का सवाल पूछा है और butane है तो पहले formula याद रखना C N S 2 N अब प्लस 2 बाले पर यह होगा क्योंकि यह हमारा saturated hydrocarbons में से एक होता है और saturated hydrocarbons में से जब भी एक होगा अब butane हमारा C का value N का value कितना कर दो कर दो कि N का value 4 इस पर बिठा दो C का क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा hydrogen है 2, 2, 4, 2, 8, 2, 10 होना चाहिए यादि कि hydrogen का value कितना होना चाहिए 10 होना चाहिए C4, S10 कहां दिख रहा है तुम्हें option के दो कि सर यह हो गया यह pentane हो ठीक है यहाँ पर आपका यह 6 है और यह 8 है काम खतम हो जाएगा ठीक है butylene बेगरा का कहानी खतम होगा answers तुम्हारा निकल के आ गया अगला सवाल थोड़ा सा जूम करता हूँ और बढ़िया से फिर से जवाब देना artificial silk है natural silk है, thermoplastic है thermosetting plastic है बाबू जल्दी से मिला दो यह प्रशना आपके कहां से पूछा गया है यह topic आपका polymer होता है chemistry में, daily usage में जाओगे तो वहाँ polymer वाले topic से सवाल पूछा है देख बाबू, artificial silk है इसका मतलब है कि यह semi-synthetic होगा क्या होगा? semi-synthetic होगा मतलब natural और artificial दोनों सा उसको मिला कर देया गया है thermo plastic और thermo setting plastic मैंने किदनी वार तुमको पढ़ा दिया है इसमें कोई ने देखो thermo plastic में PVC लेके चले जाओ thermo plastic में ये लेके चले जाओ ठीक है, natural fiber में oil को लेके चले जाओ और rayon को क्या करोगे? यह हमारा semi-synthetic होता है answer आपको दिख गया A का उत्तर 4 होना चाहिए A का उत्तर 4 देखो, पहला दुगो खतम नीचे वाले में दुग में है B का उत्तर 1 होना चाहिए B का उत्तर 1 है, answer तीसरा इसका बनेगा मेरे भाई, क्या बनेगा? तीसरा इसका answer बनेगा solid है मेरे भाई, सब लोग इसका answer दे रहे हो health lab बहुत बहुत स्वागत है मेरे भाई, ठीक है और fast इसी रूप में चले तो किसी को कोई दिक्कत समस्या तो नहीं होने चाहिए न सब को सब कुछ दिख रहा है, समझ में आ रहे ही चीजे ठीक है, see right है बाबू अगला सवाल है the growing voice box, बाबूरे मैंने कितनी बार कहा है कि हमारे voice box का मतलब हो जाता है, ये वाला ठीक है, हम गले के पास आते है तो दो चीजे हमें देखने को मिलता है याद रखना, यहाँ पर एक जो है ठीक है, इसे हम अगर voice box की बात करें, एक हमारा लरकों में बढ़ते कंट को गले के बाहर निकले हुए भाग के रूप में देखा जा सकता है जिसे डैस कहा जाता है voice box नब voice के अनबे सीन या इससे क्या कहा जाता है, जानते हो इसे कहा जा, जिसे कि हम लोगों का ये है न निकला हुआ है, गर्दन है, तो गर्दन के पास देखो के ये निकला हुआ है, लरकों में ठीक है और इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है श्वास नली और भोजन नली वाला जो है ना काम मतलब भोजन जा रहा है तो इने कि सांस अटक जाए और सांस जा रहा है तो भोज़न अटक जाए उसको बचा कर रखने का काम होता है उसे एडम सैपल के नाम से जा जाता है तुम पेड़ वैच वाले जाके PDF देख लेना उसमें हमने लिखाया हुआ था और अच्छे से हमने इस बात को बताया भी था ठीक है उत्तर आपका D सही ह अगले सवाल देख लेना किस विज्ञानिक या विज्ञानिकों ने सापेक्स्ता के सिधानत का प्रस्ताव दिया था हमेशा ध्यान रखना सापेक्स्ता के सिधानत के कारण नहीं नॉबल आवार्ड भी दिया गया था और वो बिद्वान बहुत सारे होश्यार बिद्वान इसलिए इन्हें मैं बता दू, photon का सिध्धान्त भी इन्हों नहीं दिया था, photon यानि प्रकास का एक क्या है, quantum particles है, photon, ये भी बातों इन्हों नहीं किया था, Watson and Crick ने आपको पता होगा, Watson and Crick ने DNA से सम्मधिर double helix model तयार किया था, Albert Einstein is the right answer, Charles Darwin या Joel Danton परमानू से related है, Charles Darwin आपका बता ही दिया कि evolution से था answer, इसका दूसरा बिल्कुल ही सही है, अगले सवाल पर चलना, लाल रंग का ओप्योग खत्रे के संकेत के रूप में किया जाता है, क्यों किया जाता है, जल्दी बताना, और session को एक बार share कर लो सभी लोग, एक बार session को share करते हो, तुम्हारा का में देखो, session को share, like और subscribe कर देना चैनल को, मैं रुक नहीं रहा हूँ न, आपके level का practice है, और speedly question को मैं deal कर रहा हूँ, ठीक है, और आप ही लोग कहते हैं, sir, comment नहीं पर न, मैं किसी का comment भी नहीं जादा तर, ठीक है, जल्दी से घतम करो, आगे बढ़ते चलो, ठीक है बाबू, इस question का जवाब देना जल्दी से, क्या होगा इसका answer, क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, सबने answer दे दिया, बहुत सुंदर, good, बाबू, सेरी सी बात है, लाला होने का, दो रिजन है, पहली बात याद रखना कि इसका तरंगत है, जज़ादा होता है, यानि वेवलेंद क्या कहेंगे, वेवलेंद जो होता है, वो maximum होता है, दूसरा का रणड होता है, तिसका weekend, शमस्से कम होता है, इसका smartering सबसे कम होता है, ऐस क paisके क्रिण क्या 밤 है दूसरा इसका option का answer होगा अगला पराग का दूसरे से उसी फूल के वतिकागर प्रस्थांतरन क्या कहलाती है एक ही फूल की बात बोल रहा है दूसरे से उसी फूल के वतिकागर पर transfer of pollen from anther to the stigma of the same flower is referred to as what देख बाबु सीधी सी बात है जैसे कि हमने क्या कहा कि है यह फूल है ठीक है और इस फूल में ये तो बाला part हमको पता है यह वतिकागर है और यहां पर जो है क्या pollen grain अगर इसमें आकर गिर जा रहा है इससे क्या कहा जाते है इसको allogamy कहते हैं गॉतनोगamy कहते हैं जैनोगया मी कहते हैं मतलग सेल्फ नहीं प्रोड़ंब्स यहां प्रोड़ंद के क्रिया हो रही है यह valid पार्ट एस्टिगमा Definitely आपको पता होना चाहिए ठीक है और यह वाला पार्ट हात यह पूरा एंथर ठाश और इसमें यह pollen grains का surface stigma में जाना ही हमारा pollination क्यालाता है तो जब एक ही फूल में जा रहा हो तो उसे हम क्या कहेंगे यह बताना है अलोगयमी है, गौटनोगयमी है, जैनोगयमी है या ओटोगयमी है, देखो सब का अलग-अलग नाम है किसी ने पक्षी के द्वारा किया है, किसी ने हवा के द्वारा किया है किसी ने किसी दूसरे के द्वारा किया हो उटोगयमी के साथ सब लूग जा रहे हो, तो आंसर बिल्कुल सही है खुद से ही गिर गया हो, हवा आई होगी तूट गया होगा और गिर गया होगा एकदम कम 25-35 कुश्चन के बाद थोड़ा सा सांस लेना है, फाशली बनाओ, पौधे का मादा परजनन अंग नहीं है, सीधी सी बात अब इसमें पूछा, तुमको हर एक बार हम बता चुके हैं, देखो बाबू, इस्टाइल कहेंगे बिल्कुल है, इस्टिग्मा है, बाबू परजनन अंग तो होता है, लेकिन छुपा उआ होता है, ठीक है, रेप्रॡर्डक्विशन, हिदेन रहेको धीं है, ब्सक्ति नहीं है, देखने का ओलो हुए यह और फाइटा, थैलोफाईटा, टर्डवोफाईटा या ओल, ऐक्ले आपूipeь से सभी में परजनन अंग इसमें जरतना पत्ती भी नहीं पता चलता है इसमें थोड़ा बहुत पता चलता है packi और तरन लेकिन जर पता नहीं चलता है यह थोड़े से बिख्शित होते हैं लेकिन लोकि अंग छुपा हूआ है अब इस पर चरचा करके बता न पुष्प नहीं होता है यह बात ध्यान रखना है और इसमें सारी चुपे होते हैं अगला देख लेना अगला क्या है आपको कह रहा है कि कौन सा युगम सही है ध्यान से देखना sources correct mineral source वो भी क्या mineral का source पूचा है खनीज का source इसमें पूचा है okay ध्यान से देखोगे खनीज का मतलब बिटामिन अजो है वो पपीता में है और आईरन पालक में है आपसे एक सवाल पूचा जा रहा है बोला कि इसमें कौन सा युगम सही है ध्यान rhythms में बटा दू पहली बात प के सफसे जदक किया है और यहां इसका सेवन किया करें क्ablyima के सांथिक हो ज़्यादा बहुत जादा Темे क्ली आधियाnellबिक होना चाहिए था ठीक है होना चाहिए।dro कुल आंसर सही है मेरे भाई ठीक है अगला सवाल देख लेना और मुझे लगता है यह कुश्चन का जवाब आप दे दोगे थोड़ा सा रुक के जली से खतम करो इसका अंसर हाँ जी चलो पंकरज बहुत सुंदर सोनी बिवेक गुड़ चलो सोनी पाठक गुड़ अगला सवाल भुँए देख में गला सवाल क्या कर रहेक एग इंजनकी चमता जो है से वाट में में कि मैंने फॉर्मूला लिख दिया तो भी नहीं बन रहा होगा फॉर्मूला लिखने के बाद भी नहीं बन रहा होगा मेरे बाई तीन चो के बारा ऐसे ही होता है वरक उपन टाइम सीधा सामने दे दिया था फिर भी नहीं बना होगा कैसे काम चलेगा किसे न्यूट्रोन की खो कोन होगा बई 40 साला का उत्तर सभी है अगले सवाल पर चलना होता है जल्द जल्द आगे बढ़ोगे उतना टाइम और प्रभावित होता है बहुत पार मैंने बताया है ने बाकेरिया फंगी वाइरस गारण जलंदी हप करता बाबू किसा कारण होता है है यारण घृराई हो भी होता है है जांड़ करते हैं हाना हमीशा इंफुलेंजा हो जाया चेचक हो जाया है सब कुछ यहες चिकनगुनिया भी वाइरस है याद रखना या मलेरिया प्रोटोजोा का होगा इसलिए, कन्फूज मत करना पायरिया होगा तो प्रोटोजोा का होगा यह सब याद रखना बल्कि चिकनगुनिया भुखारी है वह आपका वाइरस होता है तो आंसर यह याद रखना है अगला सवाल यदि किसी कोशिका में उसके समरूपी कोशिका से दुगुने डिने हो तो वह कोशिका डैस कर रही होगी श्रसन या आपका डिस्चार्ज कर रही होगी मूब्मेंट कर रही है बताओ क्या है कोशन बहुत अच्छा सा है एक सेल जो ह है इसमें एक डिने है इसमें रही होगी दूसरे में बांत रही होगी इस कर रही होगी तो ररने के लिए तो आंसर गया बनेगा अंसर की बड़ जाएगा क्या होगा एक पाइप में बहने वाले दरब की प्रवाह की गति की और दर को मापने के लोपियों किया जाने वाला सीधी सी बात है जैसे कोई पाइप है ना देखो पाइप है और इस पाइप से आप कहते हैं कि इतना क्यूबिक मीटर जा रहा है तो आपको यहां पर आंसर कह रहा है कि इससे जो लिक्विट निकल रहा है पानी निकल रहा है न ठीक है उस पानी का जो रेट है फ्लो आफ रेट की बात करते हैं कितना दर से पानी निकल रहा है उसकी माप बताईए आप लोग सुने होंगे बिहार में अकसर कहा जाता है नेपाल ने पानी छोड़ दिया ठीक है हम कहते हैं इतना क्यू वाले जहाजों में काम करता है समय के लिए इंडिकेशन के लिए हम क्राईव मिट्र का यूज करते हैं तो दो तुम्हारा काम खतम एक है मैक में अब होता है धोनी मैक का मतलब किया धोनी से शांबन नित होगा और इसको हम speed map ते हैं तो ये भी काम खतम बचा कि आपके पास option में Venturi meter is the right answer of this question जब हम fact को देखेंगे तो मैं मुझे कहोगे तो मैं रुखने के बाद हर चीज का define कर दूँगा लेकिन तुम लोग को यह है कि सर जल्दी जल्दी ज़्यादा practice करने की है और तुम लोग एक गलती क्या करते हो ना कोई भी offline comment नहीं करते हो कि सर पचास में मेरे पास आज marks कितना आया मुझे थोरा सा ये भी तो देखने का हक है ना मेरे भाई कितना marks तुम्हारे पास आया है यहाँ ना सही टेलिग्राम पर ही मुझे बता दिया करो है ना बता दिया करो कि सर इतने marks आज हम पचास questions में लेके आये हैं copy रखा करो ठीक है copy रखा करो जैसे कि पहले से ही एक दो तीन चार पाँच ठीक है और नहीं इसे ज्यादए speed के हाँ होगी निर्वात में कहेंगे क्या कहेंगे बागू कहेंगे निर्वात में होगा pole ही लगवाद दूगा अगर जाड़ा ऐसा होगा तुम लोग कहोगे तब संख्या बढ़ाते चलोगे हम पोल लगवाद देंगे अगन st абets Kalameda कлож पहलता दए में और नौर वेमें में ध्यान रखना कहता है कि योन गुंसतरों के एक पड़ी पुर्ण जोड़ी पाए जाती है ध्यान रखना यह थोरा सा कुश्चन पेचीदा है अगर हलका भी दिमाग इदर उधर कर लिया तो तुम्हारा दिमाग काम खतम हो जाने वाला है कुश्चन एक लाइन में 60 आंसर आएगा नहीं आ रहा है तो आंसर गलती हो जाएगा सब लोग भी पर जा रहा है अच्छिक बात बताओ आपको पता है कि 46 ही होंगे ठीक है क्या होगा 46 होगा आपको पता होगा कि 22 जोड़ा जो होगा वो सेम होगा चाहे मेन हो या फिमेल हो लेकिन ए एक होगा XX अगर XX है तो आपको पता है क्या होगा दूसरा हमारा क्या होगा XY होगा यही क्रोमोजोम का रेशियो है यह वाला हमारा फिमेल होता है और यह वाला हमारा मेल होता है बावू अब तुम उसको बोला परफेक्ट जोड़ा क्या है अब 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 नहीं बताओगे तो हम कुछ नहीं कर सकते, इतना हिंट हमने दे दिया है, ठीक है, 22 जो रहा है कि इसे auto-jom के नाम से जानते हैं, याद रखना, और इसे कहा जाता है, sex chromosome SC, sex chromosome के नाम से जाना जाता है, और हमें question क्या पूछा, पूछा क्या कि यौन गुन सुतरी, यानि sex chromosome की ही बात कहा है, ध् पर लिख दिया है, क्या double X, ये perfect है, और क्या है, यहाँ X, Y, जो कि different है, जबकि आपको क्या पूछा था, perfection वाली बाते पूछी थी, आंसर क्या होगा, B के साथ तुम्हें चल जाना था, जब figure बना के हमने बता दिया, तो भी आपको समझना चाहिए था, अगला, निमलेखि पता चल जाता, तो मुझे ये सारी चीज़े यहाँ से information मिल जाते, तो हम काम कर लेते, बहतर कर लेते, बताओ क्या बोला कि इसमें की अंतरगत वर्गी करन की बात कहा गया है, ठीक है, जल्दी बताओ क्या होगा, ठीक है, चलिए, समझ में आगया सब को सब कुछ, आंसर क्या होगा, सबने आंसर दिया है कि सर्व वाटर होना चाहिए, मेरे भई वाटर ही होगा इसका अंसर, सीरी सी बात है, योगी के बारे में थोड़ी ने बताया था, योगी के बारे में किसी ने बताया था, क्या, नहीं ना, आंसर वाटर योगा बिल्कुल सही है अगला सवाल है कौन सा कार्बोहाइडरेट का सुरोत नहीं है ध्यान रखना पूछा नहीं है सोर्स आप कार्बोहाइडरेट मैंने परहाया था ना अच्छे से याद होगा ना आप लोगों को पेड़ वाला हर एक बच्चा को याद नहीं है mutual कर्बोहाइडरेट का सुरोत नहीं हमेशा ध्यान नहीं दियान नर्खना मुटा ना जो ओता कर्बोहाइडरेट का बहुत बर aujourd होता है खासकर का अलू बगराइभ बहुत ज्यादा कर्बोहाइडर आपको मिल जायेगा यहां पर मिल एंट है जो होता है हमारा लिग्यू मिनेशी कुलका होता है कौन से कुलका होता है लिग्यू मिनेशी कुलका होता है अगला सवाल है किस तत्य की बिदुत रिनात्मक्ता सबसे अधिक होती है मैंने अच्छा रिनात्मक्ता पूछा है ध्यान रखना इसमें सबसे अधिक रिनात्मक्ता, दो तीन सवाल मैंने कई बार कहा है, आपको एक affinity पूछेगा, है ना affinity पूछेगा, सबसे अधिक affinity किसकी होती है, अब दूसरा आप से पूछा है कि, इसमें रिनात्मक्ता ऐसे सवाल खूब पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा सकडिय सटत्तु क कोन होंगे सबसे ज्यादा इसमें रिनात्मक्ता वाला तक्तु कॉन सांगे और सब से उसाथ जा रहा है ऊश्य bers जबकि oxygen हमारा हेलोजन में नहीं आता तो oxygen को भी काम खतम कर दो अब तुम्हारे पास दो options मैंने 50-50 कर दिया है अब बताओ क्या answer आएंगे क्योंकि आपको पता है ने chlorine, chlorine, iodine, bromine ये सब क्या है हमारे सब के सब ये जो है हमारे हैलोजन फैमिली और हैलोजन फैमिली में सबसे ज़्यादा रिनेटिविटी की अगर बात करेंगे तो वो हमारा chlorine के साथ जाता क्या होगा जब भी आपके कहदे और रिनात्मक्ता वही बिद्धूत के साथ रिनात्मक्ता की सवाल आजाए तो हम इसे chlorine के साथ चलेंगे ठीक है बाबू अगला अब इस सवाल का जवाब हम नहीं दे पाएंगे हम नहीं दे पाएंगे क्योंकि हम भरूसा है कि हमने इतना बढ़ाया है कि इसका जवाब आप एक मिनिट भी नहीं लगाएंगे दो सकेंड में बता देंगे आप बस कुश्चन को पहने में जो समय लगा लगा बाकी आंसर तुम्हारे मुँपे होना चाहिए बस परहने में जो समय लग जाए लग जाए बाकी इसका उत्तर आप तुरत बता देंगे क्योंकि जरा दृष्टी दोस है जरा का मतलब है प्रेस बायोपिया ना निकट है ना दूर है तो दोनों को हटा दो ठीक है बचा क्या हमारे पास यहां पर यह काम खतम हो जाएगा और यह काम खतम हो जाएगा अब तुमारे पास दो आप्शन्स है जरादरिष्टी दोस्क होता कभ है यह प्रेस बायोपिया आपको अगर यह चीज़े याद होंगी तो आंसर क्लिर हो गया ठीक है यह चीज़े अगर और बिंदुपता हो जाता है एक हमारा प्रेस बायोप अब बड़ी के काम चाहिए जिसका कौर्णिया ठीक ना हो जिसका कौर्णिया टेरह को इरा होता है उसका असर गोरे पास कर दो기에 उनांसर क्यntकि यह जू बीमारी होती है बाभू यह की बस्तू दिखेगा ना नजदी की बस्तू दिखेगा इसलिए हमें दूर की लिए भी देखना होगा और नियर की देखना होगा तो गांधी जी का इस तरह का इसमें लेंस देखा होगा इस तरह इसमें चार रखना है कि जो बाइफोकल होता है कि यही हमारा है। इसका फोकल लेंद कुछ और होगा इसका फोकल लेंद कुछ और होगा इसलिए दो फोकसी लेंज से कहा जाता है क्योंकि इसमें उत्तल अबतल दोनों पहले तीन तब चाहर ध्यान रखना गांधी जी के तरह अब कुश्चन कभी घुमा के पूछे तो इसका जवाब आप दे करेंगैं और ऐसार कोश्चन में दम नहीं है हैं लेकिन ऊप लोग शेर नहीं करते हैं यह ळग बात है ठीक है तोरने के बाद जो चीज़े बनती है उसके बाद वो कहां जाता है कहते हैं उसको उसे माध्यम सो बदलता वहीं पर वह राथा है bereits हम क्या कहेंगे साइटो रखना वो कहता है क्या है HNO3 है HCL है HF है HBR है एलकोहल को हम अक्सर सीसे वाले ही जितना भी शराब का बोतल देखा होगा उसको हम शिशा में रखते हैं लेकिन इसमें एक बात और है कहता है कि यह काच के साथ प्रतिक्रिया कर ही लेता है ग्लास में नहीं रखते हैं ऐसा कौन है HNO3 HCL है HCL तो normal है हमारे पेट में भी रहता है HF और HBR यह दो में से थोड़ा सा देख लेना ठीक है HCL तो normal है हमारे पेट में भी रहता है उसको तो म्यूकस सही कर लेता है बाकी तुम्हें क्या बताना इसमें आंसर गुड़ सी इसका अंसर होगा मेरे भाई HF होगा क्या होगा hydrofluoric acid HF क्या कहेंगे HF is the right answer गुड़ चलो भाई अगले सवाल पर चलते हैं एक अबतल दरपन जिसकी focus दूरी F है बहुत सुन्दर यदि 6 cm लंबाई की कोई बस तो मुखक्च पर 4 F पर रखी जाते है तो उसके परतिविम की लंबाई क्या होगी बस simple सा question है परतिविम की लंबाई पूछा है formula अगर आपको याद है तो चीजें आपके समझ बन जाएगी अगर formula यार नहीं है बाबु साहब तो आपसे questions नहीं हिलने वाले यह questions नहीं हिलने तो यार कखना इसमें कुछ formula वाला काम जो है क अगला सवाल है निमिखित में कौन सा दिल के गुर्दे तक रक्त पहुचाता है अब तो आसान सा सवाल है कहां दिल से गुर्दे तक अब सोचो ना यह हमारा हर्ट है ठीक है और यहां से कह रहा है नीचे तक कौन पहुचाएगा बताओ हमारा kidney तक कौन खून के लिए लेक कौन सा लेकर आता है अच्छा दिल से लेकर गुर्दा तक यानि kidney तक आएगा तो इसका मतलब है खून हमारा शुद्ध आएगा अब शुद्ध आएगा तो कौन सा लेकर आएगा बताओ ठीक है खून हमारे पास शुद्ध आएगा और शुद्ध खून हमारे कौन सा लेकर बस О experimental 6 2C बात हे नाम से सब्सक्राइब चुर्ब उसे हम घ्रेव चाहिए नाम की प्रक्रिए गणार। मतलब position के तौर पतुडिक डिच uniform है quo को मतलब definition के दार निस आपन ने सुना होगा करता से शोधन से रिफाइनिंग ऑफ जो हम ओर कहते हैं उससे हैं फॉर डिदूशिंग ऑक्साइड ओर तु दे मेटल या फॉर कन्वेंट कन्वेर्टिंग कार्बोनेट ओर टुद ऑक्साइड और से यह रिलेटेड है बताना क्या बनेगा कि चलिए अब आंसर में सीधा कहेंगे ब्फॉर कर्बोनेट ओर टुद ऑक्साइड ओर या öर निस्पातन धातौ प्रकृरिया है जिसे हम क्या क्या कहते हैं इसमें कार्बोनेट अइस को ऑक्साइड आसमें परिवर्तित करने की जो प्रकृरिया है उसे ही हम कैलसीनेशन के नाम से जान dalге रही और चारन से के लिए 3 दो से घूजरती है बहुत सुंदर तो 4 सबस्तों रहuito 5 अब बिस्थापन को गया करें कितना हुआ है 5 मिटर गती के साथ आगे बढ़ रही है चार सब्सकी दो मिटर के तरें से कुझरते क्या बात है मतलब उसकी चींटी वो तो सीधा 5 मिटर पर सेकेंड है ठीक है लेकिन कहता है कि 4 सेकेंड के लिए उसने क्या किया 2 मिटर पर सेकेंड स्वायर के तरण से क्या किया गूजर गया मतलब यह इतना 4 सेकेंड के लिए बढ़ गया पुछा है तुम लोग इतने स्पीड में बना यह कैसे लेते हो चल्दान दीजेओं और यूरिया की जब भी बात करते हैं एक और NS2 कह दीजिए ठीक है इधर भी NS2 कह दीजिए और बीच में लगा दीजिए CEO काम खतब ठीक है न अब हम यहाँ पर बात करते हैं तो NS2, NS2 और C की बात कर ले रही है हमने तो यहाँ पर अच्छा होता गया इसमें आंसर क्या बनेगा मैंने C लिख दिया carbon dioxide एक ही options था एक ही options था ठीक है अगले सवाल पर जैर उल्बरक नाइट्रोजन को किस में परिवर्तित करते हैं जय बायो फटिलाइजर जो है वो नाइट्रोजन को किस में convert करते हैं अब तुमको देखने से ने पता चल गया होगा जब हम बायो foursilाजर की बात करते हैं जीसे हमारे k いूरीक एसीड में मैं नैट्राइड में नैट्रोएट में इंतकी लूगते हैं तो यूरिया नיारत के गुछ को सुझेए। नीत्र हुआ सिर्ग सुछ का इस तो आपके बनेंगे। ca nicest hero जी जी iba आमोनिया जाधा झांटा होता है। तु आंसर्स सेंस्टाराइं है कि शोल mówi заб读 copy बनेंगे द्लाइन पुरिवर्तित कर सकते हैं। कर सकते तब वो ओन्मोनिया के ओंधिमें काहाणी में कौन करता है राइजो बीयम करता है ये नैजट की कहानी वग की आपको अलग कहानी था इसमें ठीक है क्या चल क्या रहा है तुम लोगों का कमेंट सेशन में कुछ अलग अलगी बात चल रहा है मतलब क्या क्या चल रहे थो रुख जाओ मैं पढ़ना पढ़ेगा भाई कोई कुछ नहीं कहेगा यह हो क्या रहा है भाई हम पढ़ाने पर तोड़ा स्पीड लगे हुए तुम लोग यहां कुछ और यह स्पीड कर रहा है हेल्थ लैब राइट टू प्रोपर्टी सीज दे र मुझे और जाओ आम तर्पहर्वारिजल का उपियोग ज्यादातर किसमे किया जाता है वोटर भारीजल है अपका है विवाटर का परियोग जो है ठीक है तो इसमें क्या चल रहा है कहता है कि अग्णिशामा की यंतर में कपड़े धोने में परमानूर्च रियक्टर और तेके लेकिन इसने कहा कि आप तौर पर जणरल इपूछा जा रहा है कि मोश्यूली अगर आप कहざंचShow थे नुखली जो अगलेién को लेकर जलता है इद यदि एक बस्तू को 12 मिटर तक सबस्रण याता है 60 kg दर्मान वाल एक बस्तू प्राप्त की गए, इस्तती जूर्जा ग्याद करें भया, formula याद होगा ने, इस्तती जूर्जा का जिसको नहीं याद है, मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ जो P, E बराबर होता है, M into G into H का value ले लेना और G की value तुमको दे रखा है, 10, height भी पता है, M पता है जल्दी से निकाल के इसका आंसर बताओ, क्या वनेगा, M, G, S का formula है जल्दी से उत्तर solve करो, और आंसर निकल के आ जाएगा 60, 12 और 10 है, ठीक है, meter है, kg है, और 10 है, तो कितना होगा आंसर तो तुम्हारा 50 कैसे निकल गया, मेरे भाई, कैसे 50 निकल गया, हमको दो 72 निकल रहा था इसे भी जो रहो, तो कितना हो रहा है, 6 गुना 10, आपका 600 हो जाता है, बर्चक बहतर हो रहा है, 700, यहाँ पे बहतर सो आंसर तो ऐसे निकल किया रहा है, मतलब कुछ भी, निम्लिकित में से पादक के किस उतक को बर्दमान उतक के रूप में जानता है, देखो, ग्रोइंग टिशू के रूप में किसे जानते हैं, कौन सा ग्रोइंग टिशू, अब जो बरहेगा, ग्रोइंग टिशू, ठीक है, अस्थाई कब हो जाता है, जब उसमें बिर्दी बंद हो जाती है, राइट तो प्रोपर्टी, चलो आगे जल्दी से, पहले पर लो तुम लोग कहां तुम मनमोहन मनमोहन में लेकर चल रहे हो, पर्मानेंट नहीं होगा, क्योंकि पर्मानेंट उतक क्या होता है, कि यहाँ पर सीधा सा आंसर ध्यान रखना, पर्मानेंट इसलिए नहीं होगा, क्योंकि पर्मानेंट पूरी तरह से जब समाप्त हो जाती है बिर्दी की गुन, तब ही वो पर्मानेंट बनता है, उसमें बिखंदर नहीं होगा फिर, ठीक है, अगला सवाल है, निमलेखित में कौन किटानुओं के खिलाफ एक बाधा के रूप में कारी करता है, और मानब तवचा को स्वस्त और बरकरार रखता है, हमने क्या कहा, हमने कहा कि कौन किटानुओं के खिलाफ एक बाधा के रूप में कारी करता है, और मानब तवचा को स्वस्त और बरकरार रखता है, आप ट्वठा सकेज़क के तो का मुझे तो रखंग की ऐसी पर 9 कंई अनकी में होता है क्योंने पुर्ण हुआ ते मुझे एक यह वाले का उत्तर समझ नहीं आ रहा है मुझे इलाली कुमारी ना है डैस पहले वेक्ती थे जिन्होंने कोशिकाओ के खोज की थी सबसे पहले कोशिका की खोज सोलस और पैसर टेस में किस ने किया था आप्शन में दिख गया होगा जल्दी से लगा उत्तर इस प्रशन का उत्तर तुम लोग तो ही दोगे हम ही आगे बढ़ जाते हैं अगला सवाल द्रब का पीएच साथ पाया गया या कौन सा द्रब होने की संभावना है पीएच वेल्यू किसकी साथ होती है सिंपल सा कुश्यन है इस कुश्यन का आंसर क्या वनेगा पीएच वेल्यू शाथ होती है इसका आंसर क्या वनेगा यादोगा टेंपरेचर के साथ रिलेशन में हमेशा रिलेशन आपको बताता हूँ किसके साथ मेरे भाई सेमी कंड़क्टर की अगर बात करते हैं सेमी कंड़क्टर का ठीक है सेमी कंड़क्टर की बात करते है तो ये क्या चीज बढ़ता है जानते हो रसिस्टेंस के साथ अगर याता है रसिस्टेंस के साथ तो इसमें गर्म करने पर resistance इसका कम हो जाता है तो option में है कहीं पर कम हो जाना decrease होना कहेंगे सर सीधा answer होगा क्या होगा resistance decrease होगा first decrease then decrease नहीं होगा तापमान में बिर्धी करोगे तो उसका प्रतिरोध हमेशा क्या होता है घटता है answer इसका D चलना है ठीक है relation opposite याद रखना है अगला सवाल international system of unit जिसको हम SI कहते हैं में एक horsepower का बिद्धूत सम्तुले कितना होता है 1 HP is equal to odd कहीं पर value दिख रहा है आपको जल्दी से मारो value अगर दिख रहा है तो चलो 44 question पर आगे 6 questions और हमारे लिए बाकी है ठीक है clear है good answers क्या बनेंगे भाई तो 746 watt क्या answer है 746 watt इसके right answer होंगे अगला सवाल निम्न में किसमें दिशा और परिणाम दोनों होते हैं किसमें ऐसा है जिसमें दिशा भी और परिणाम दोनों होता है मतलब वो एक परकार का वेक्टर क्वांटिटी होना चाहिए बागू क्या होना चाहिए बागू क्या होना चाहिए वेक्टर अब बताओ मुझे मास है आयल फाइबर और सकतिसाली फैटी एसीड से भरे हुए जिन्हें माध्यम स्रेंखला कहा जाता है डैस होगा वो अभी कल भी कुश्चन हुआ था हमने इसमें चर्चा किया था जिसमें ओमेगा-3 fatty acid पर भी बात हमने कल किया था एक आया था जिसमें आंसर हमने किया था कल पहला कुशन इससे तरह से स्टार्ट हुआ था कोकोनट अर् लोड़ेड विद फाइवर और पावर्फुल फैटी असीड कॉल्ड मीडियम चेंज कॉल्ड ओमेगा-3 fatty acid कहते हैं ट्रांस फैट कहते हैं पॉली साथ कहते हैं या ट्राइगलास ड्राइट कहते हैं चलेंगे फैटी अगला अननस कैसा पहुदा है और पता ही है कि जहाँ आधरता ज्यादा होगी उसमें हाइडरो यानि कि पानी में उगने वाला पौदा है मरुध जैरो फाइट यानि कि मरुध विद का मतलब होता है मरुध अस्थल में उगने वाला या आपको कहता है मेसो फाइट है समुध विद होगा पहले ची आनानस होता कहां पर बस यह आपसे पूछा कि कहां पर आनानस ह होता है क्वेशन पर थोड़ा से गंभीरता के साथ इसको सौल्व करो ठीक है किसमें और अनानस जो होती है वो खेत में वो बर्ने का काम होगा ठीक है क्या वो हमारे मर्व अस्थल में अनानस होंगे समझ में समझ में आ गया बात है अघला सवाल, इसमें है क्या कि किसे पादप वर्ग का उभहेचर कहा जाता है इस कॉश्वन का आज़र तो हम नहीं देंगे, तभी चलेगा काम, ठीक है? इस कॉश्वन का आज़र तुम्हें भी देना था साबुन, रेवन, कागज, बिसफोटक, रंजक और पेट्रोले मुतपादों के निरिमान के लिए किस ओकार्बनिक योगिक काउप योगिक है तच्छे के बात पता ओकार्बनिक है साबुन बनाने में हम किसका परियोग करते हैं साबुन है, आप मार जाख है, ये सब पॉलिमर है ठीक है, रेगुलर डेली वाइज में यूज करते हैं इसमें से किसका परियोग करते हैं और कार्बनिक योगिक है ठीक है, क्या बोला इसमें और भी एक्स्प्लोसिव जो भी प्रोड़क्ट है इन और्गेनिक है, और्गेनिक नहीं है, इन और्गेनिक है अब आंसर से इसमें क्या बनेगा, किसका उप्योग करते हैं राव साबुन, रेवोन या कागज में इसका जो आंसर होगा आपका एन ए ओएस ठीक है, सोडियम हाइडरोक्साइड जो है इसका प्रियो करते है, जब भी और कारवनिक बोल दिया था यहाँ देखो कारवन तुम्ह एक लोरीन की बात है यहाँ देखो कारवन की चीक है, यहाँ पर देखो तुम का काम खतम कर देता ठीक है, किलोरीन बगरा है अग्ला 50 कोश्डन, और यह आपका homework रहा तुम्हारा पचासवे questions के लिए यह आपका homework रहा मेरे भाई ठीक है यह question आपका homework रहा और मुझे एक पार जरूर बता देना कि 50 में से तुमने कितने number लाए हैं ठीक है how many number you have get in 50 total आपका out of 50 में आपने कितना लाया है इसे comment करके आप मुझे जरूर बताओगे ठीक है कम सकम try करो यहां आते हो तो time pass नहीं करो पढ़ने आते हो एक घंटे के लिए अच्छे से पढ़ो 50 questions अभी हम लोगोंने discussion करा है जो important थे ठीक है बाकी मैंने आपको क्या बताया कि सबसे बहतर चीज़े यह होती है अगर आपके पास अभी option है तो मैंने हमेशा कहा है कि आपके पास अभी option है एक तो पहला option यह कि गंतन दिवश पर आपको pass और pro जो है आजरात के लिए यह offer है जो सबसे कम price में 269 में आपको मिल रहा है सबसे कम price में अगर देखेंगे 269 मिल रहा है बस आपको यहाँ पर code लगा लेना है प्रशांत का ठीक है जो आप mock test आप दे सकते हैं टेस्ट बुक के लिए बहती बहती बहतरी नौफर है दूसरा सबसे बड़ी चीज हमने कहा अभी आपको grand republic sale चल रहा है जो को बहत कम price पे देखोगे यह 324 है ना बिहार SSC की बात करोगे 284 में मिल जाएगा जब आपको यहाँ पर code लगाओगे क्या प्रशांत का आपको कहोगे कैसे लगाएंगे से तो उसके लिए कुछ नहीं करना है मैं आपको बताता हूँ कि कैसे जाना है सीधे आजाओ ठीक है यूटूब पे आजाओ यूटूब क्लिक करो यहाँ यूटूब के होम पे आ जाओगे यूटूब खोलोगे ना आपको पहले ही क्लास देख जाएगा यह रही तुमारी क्लास है ना PDF कहां लेना है क्या कैसे मिलेगा सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ अभी यह क्लास आपकी चल रही है और 84 ल नमबर पे देखोगे प्रशान सा टेलिग्राम आईडी दिया हुए यहीं पर आपको बाबू पीडियाप मिल जाएगा फूल पूरे अच्छे तरीके से और यहीं देखोगे आपको कोई भी बैश लेना है यहां लिखा होगा बिहार एससे इंटर लेवल यहां पर क्लिक कर आप जाओगे यहां से आप बैश के साथ जूर सकते हो उमीद करूंगा कि आपको टेलिग्राम आईडी भी पता चल गया होगा और बैश कैसे लेना है कहां से लेना है अगर आपको ज्यादा दिक्कत होती है तो यहीं से आप बैश भी परचेज कर सकते हो तो आज के लिए से इतना ही फिर मिलते हैं अगले सजन में तब तक के लिए नमस्कार खुश रहिए मस्त रहिए और अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई करते रहिए थैंक्यू वरी मुच